नमस्कार, रेसिवी हल में आपका स्वागत है, आज हम बनाएंगे टोमाटर राइस, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, इसे हमने बहुत ही कम समय पर बना है, लेकिन इससे पहले आप हमारे चनल को लाइक कीजिए, सेर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और पास में दी हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि हमारे सारे विडियो आपके पास पहुंच सके, टोमाटर राइस के लिए हमने एक प्रेसर कुकर को ग्यास में चड़ा लिया है, इसमें अब हम दो चमस देल लेंगे, जेल के गरम होने के बाद आधा चमस राई डालेंगे, आधा चमस और एक फूल चकरी डालेंगे, दो इलाइची, चार-पांच लंग और एक दालचिनी का टुकड़ा डालेंगे, यह थोड़ी देर गरम होने के बाद इसमें हम थोड़े से करी पता डालेंगे, आप चाहे तो यहाँ पर दो सुखे मिर्च डाल सकते हैं, यहाँ पर हमने एक बड़ा प्याज को महिम काट कर लिया है, इसे थोड़ी देर चला लेंगे, एक मिनिट प्याज को भूनने के बाद इसमें एक चमाज अध्रक लेस्षून का पेस्टा लेंगे, इसे अच्छी तर एक दो मिनिट भून लीजिए, अब हम इसमें एक कप बास्मती राइस लें हमने यहां पर बास्मती राइस लिया है, आप चाहिए तो कोई भी चावल ले सकते हैं, चावल को 4-5 मिनिट के लिए हम अच्छी तरह से भूनेंगे, चावल को थोड़ी देर भून लेने से हमारा चावल जो है जिपचिपा नहीं होता है, इसके पाद हम एक कप टमाटर प एक कप चावल के लिए हमने यहां पर एक कप टमाटर प्यूरी और एक कप पाने लिए है, इसमें अब हम नमक मिलाएंगे, आधा चामाज लाल मिर्च लेंगे, आधा चामाज गरा मसाला लेंगे, इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे, और थोड़ी सी हिंग डालेंगे, और प्रेसर का कभर देके एक सिटी के लिए छोड़ देंगे, अब प्रेसर हमारा थंडा हो चुका है, इसे हम निकाल के देखते हैं, राइस हमारा कितना खिला खिला बना हैं देखिए, बहुत ही अच्छा बना है, इसे आप गर्मा गरम बना कर फटा फट खा सकते हैं, इसे घर पर एक बार जरूर बनाएए, खाईए और अपना कमेट हमें जरूर सेर करें, और मेरी चैनल को आप सेर करें और सब्सक्राइब करें,